आनंद बड़े ही आनंद से पेड़ के नीचे छांव में सो रहा था, तभी उसके साथी लोग उसे उठाते हैं।
अरे आनंद, उठ तो, देख तेरी तो बकरियां चरते चरते दूसरे के खेत में चली गई हैं।
ये सुन आनंद हड़बड़ा कर उठा और देखा तो बकरियां तो गांव के साहूकार के खेत में चली गई हैं। साहूकार और साहूकारनी दोनों ही अकड़ू और गरीबों का खून चूसने वाले प्राणी थे। दोनों आनंद को घूर कर उसकी बकरी उठाकर अपने बाड़े में ले जाते हैं।
हैं, तू कमाकर नहीं खा पाएगा आनंद, कभी नहीं। <laughs> नहीं, मेरी बकरियां, मैं उनसे कमाता हूँ। नहीं।
आनंद जोर से चीखता हुआ उनकी ओर भागता है और तभी उसे ठोकर लग जाती है और वो जमीन पर धम्म से गिरता है। मगर ये क्या, ये तो आनंद का सपना था। वो अपने आलीशान बिस्तर से नीचे गिरता है और उसकी नींद खुलती है। असल में आनंद गांव के साहूकार और साहूकारनी का ही बेटा था, जो बहुत ऐशो आराम से पला बढ़ा था।
हे ईश्वर, तूने मुझे गरीब क्यों नहीं बनाया? मुझे धन दौलत तो दे दी, मगर मेरा मन अमीरों जैसा क्रूर क्यों नहीं किया? मन तो मेरा आज भी गांव की सादगी और गरीबी में ही लगता है।
एकदम सही देखा आपने। आनंद अपनी अमीरी से परेशान था। उसे बचपन से ही मेहनत कर कमा के खाना था, मगर अमीर माँ बाप की औलाद होने की वजह से बेचारा आनंद भी बिना मेहनत के खा पी कर जवान हो गया था।
कैसा घुटन भरा जीवन है, कैसे माँ बाप है। मुझे नहीं रहना यहाँ, मुझे यहाँ से जाना है, मेरे गांव वालों के बीच। आओ।
ए जी, हमारे लल्ला को तो फिर से गांव वाला दौरा पड़ गया लगता है।
क्या करूं मैं इस आनंद का, इसे तो हम दोनों सपने में भी विलन लगते हैं।
और आनंद रोज की तरह नदी किनारे जाकर बैठ गया। वहां ढेरों गाय बकरियां देख उसका भी मन आम जीवन जीने का करता। अचानक उसे एक लड़की के चीखने की आवाज आई। बचाओ, बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे। लड़की की आवाज सुनते ही आनंद उस ओर जोर से भागता है और देखता है कि एक सुंदर कोमल सी लड़की नदी के पानी में डूब रही होती है। आनंद उसे बचाकर बाहर लाता है और बस उसकी सुंदरता को देखता रह जाता है। आनंद बहुत ही चुप रहने वाला छोरा था, मगर उस दिन न जाने कितने महीनों बाद उसकी आंखों में चमक आई थी। हे राम जी, मैं तो डूब ही जाती, अच्छा हुआ जो ये भाई साहब मुझे बचा लिए।
आनंद नाम है मेरा।
और मेरा कियारा।
हाँ, कियारा? गांव में ऐसा नाम तो मैंने पहले कभी नहीं सुना।
मैं भी मेरे बाबूजी को यही बोली थी कि गांव के हिसाब से ये नाम फैंसी है, पर माँ बाप के आगे किसकी चली है।
हाँ, ये तो सही बोली आप, माँ बाप के आगे किसी की भी नहीं चलती।
अच्छा जी, मैं तो चलती हूँ। और आनंद जाती हुई कियारा को बस निहारता रह गया। आसपास खड़े लोगों ने आनंद को पहली बार इतना खुश देखा था। उस रात आनंद बस कियारा के चेहरे को ही याद करता हुआ करवटें ले रहा था।
अगले दिन जब नदी पर वो फिर से गया तो उसे फिर से कियारा के डूबने की आवाज आती है और वो उसे फिर से बचाकर बाहर लाता है। अब से दोनों अक्सर मिलते, मगर कियारा आनंद को डूबते हुए ही मिला करती थी। आनंद को कियारा का विनम्र स्वभाव और जानवरों के प्रति लगाव बहुत ही भा गया था। एक बार रोज की तरह ही कियारा नदी में फिर से छपाक छपाक कर रही थी कि आनंद उसे पकड़कर फिर बाहर लाता है।
अरे ये क्या, आपको डूबने का शौक लगता है कियारा?
<laughs> नहीं, वो अम्मा बाबूजी मेरी शादी शहर में तय करेंगे और शहरी पति तो ऐसे पानी के बड़े बड़े तालाब में नहाने को कहेगा, तब मैं तैर नहीं सकी तो वो तो बस ताना ही मारेगा ना कि बड़ी आई गांव की गवारन। सही कहा ना बाबू?
सुनो, मेरी बात मानोगी एक?
हाँ बोलो ना आनंद।
शहर के लोगों से दूर ही रहना कियारा, तुम भोली हो, गांव से कभी निकली भी नहीं हो। दुनिया बस भोले लोगों को पागल बनाती है। तुम किसी गांव के छोरे से ही शादी क्यों नहीं कर लेती?
आनंद का दिल कियारा पर एकदम आ चुका था। ये सुन कियारा भी शर्माते हुए उसके गालों को चूमकर वहां से चली जाती है। मुझे भी तुम पसंद हो आनंद। दिन ब दिन दोनों की दोस्ती गहरी और आगे बढ़ने लगी। गांव का छोरा और गांव की सुंदर गोरी हाथों में हाथ डालकर गांव की सुंदरता का मजा लेते थे। आनंद फिर से जी उठा था, मगर उस दिन जब वो घर वापस लौटा तब
आनंद, बहुत हो गई तेरी मनमानी। मैंने और तेरी माँ ने तेरे लिए एक बहुत अच्छी लड़की पसंद कर ली है, जो शहर के हीरे के बहुत बड़े व्यापारी की बेटी है। मैं ये शादी नहीं करूंगा। मुझे नहीं चाहिए कोई शहरी धोखेबाज लड़की। मुझे तो गांव की सीधी भोली भाली सी लड़की चाहिए जो मुझे समझे, और मुझे वो मिल चुकी है।
साहूकार साहूकारनी बेचारे एक दूसरे का मुंह ही ताकते रह जाते हैं। अगले दिन आनंद कियारा के पास जाता है और उसे कल की घटना के बारे में सब बताता है। तुम तुम्हारे माँ बाबा से इतनी नफरत क्यों करते हो?
कियारा, मैंने हमेशा खुद कमाकर खाना चाहा है। बाप दादा की जायदाद की कैद में नहीं पलना चाहता। मैं चाहता हूँ सेवा करना, इस जमीन की, इन खेतों की, इस गांव की, इन गायों की और तुम्हारी।
क्या कहा तुमने? आनंद कियारा से मुंह फेर लेता है। कियारा आनंद के पास आकर उससे गले लगती है और उसका माथा चूमती है। मुझे तुम्हारा ये अंदाज अच्छा लगा छोरे, मगर उससे पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहूंगी। कल सुबह आठ बजे यहीं मिलते हैं। आनंद तो खुशी से बावला हो गया था, इतना बावला कि अगले दिन आठ बजे की बजाय छह बजे ही वो नदी के किनारे पहुंच गया।
कल तो मैंने गवार पहाड़ी की तरह बकबक करके कियारा को प्रपोज कर दिया था, मगर आज मैं उसे तरीके से प्रपोज करूंगा। हम्म, उसे शहरी अंदाज पसंद है ना, तो कियारा के लिए कुछ भी करूंगा।
और तभी उसे कुछ लोगों के हंसी की आवाज आती है। आनंद वहां छिप जाता है। तभी आनंद देखता है कि एक सुंदर लड़की छोटे फैंसी कपड़ों में वहां आई है और उसके साथ कुछ लड़के लड़कियां भी हैं जो सब फैंसी कपड़े पहने थे। जैसे ही वो लड़की मुड़ती है, आनंद उसे देख चौंक जाता है। वो कियारा ही थी। शाबाश कियारा, तो आखिर तूने चैलेंज पूरा कर ही दिया ना। तू तो थोड़े ही दिन में शहर की गोरी से गांव की छोरी बन गई।
<laughs> और क्या नाटक किया हमारी कियारा ने, बाबू बाबू करके।
दोस्तों, मैंने कहा था ना, गांव की छोरी बनना इतना भी मुश्किल काम नहीं है। आनंद का दिल तो एकदम चूर चूर हो गया था। तो कियारा, परसों वापस जाना है, तू भूली तो नहीं है ना? या कहीं उस आनंद के साथ रहकर सच में ही तू गांव की गोरी बन गई? <laughs> बेचारा आनंद। <laughs> वो दोस्तों, मेरी बात सुनो। कियारा आगे कुछ बोलती कि तभी आनंद कियारा के सामने आकर जमीन पर बैठकर उसके आगे फूल पेश करता है। उसकी आंखों में आंसू थे।
हेलो धोखेबाज शहरी मैडम, मैं आपको प्रपोज करने आया था, मगर अब बस thanks बोलूंगा मेरा दिल तोड़ने के लिए। हो सके तो शहर जाते हुए मेरा टूटा हुआ दिल भी ले जाना। अब ये किसी काम का नहीं है, अब ये किसी पर फिर से भरोसा भी नहीं करेगा। Thanks.
और आनंद फूल छोड़कर रोता हुआ वहां से जाने लगा। ये सुन सारे दोस्त हंसने लगते हैं। तभी कियारा को गुस्सा आ जाता है। Shut up guys, I said shut up. मैं नाटक में आनंद के साथ नहीं थी, मैं असल में चाहने लगी हूँ उसे, बहुत चाहने लगी हूँ। इतने साफ मन के लड़के से आखिर कौन प्यार नहीं कर सकता। मगर कियारा, तू कहाँ शहर की गोरी और ये आनंद गांव का छोरा, तुम्हारा तो कोई मैच ही नहीं है। ठीक कहा तूने, मैच नहीं है, मगर मिसमैच तो है, और मिसमैच से अच्छी जोड़ियां तो हो ही नहीं सकती। मैं आनंद को मना कर रहूंगी। और कियारा आनंद से बात करने की बहुत कोशिश करती है, कभी नदी किनारे जाकर, कभी उसके कमरे के नीचे खड़ी होकर, मगर आनंद कियारा की शक्ल से भी चिढ़ने लगा था। आनंद, ऐसा क्या है आखिर जो तुम शहर की लड़की से इतना चिढ़ते हो? कोई तो कहानी है इसके पीछे। और कियारा गांव की एक बूढ़ी औरत से पूछती है, बेटी, कुछ चोट जख्म बनाती है। ऐसी ही चोट देने के लिए बेचारे आनंद की जिंदगी में पहले भी शहर की गोरी आई थी। पायल नाम था उसका। जैसी तू है उतनी ही प्यारी थी वो। शहरी कपड़े, अंग्रेजी जुबान, भोली शक्ल और प्यारी बातों से उसने आनंद का दिल जीत लिया था। दोनों में प्यार हो गया।
पायल, मैं अपनी सारी जिंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ।
मैं भी आनंद, मैं शहर छोड़कर तुम्हारे साथ उस घर में आने को तैयार हूँ।
मगर पायल, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि मैं खुद से अपनी जिंदगी बनाना चाहता हूँ, जिस पर हमारा छोटा सा कच्चा घर हो और उसमें तुम, मैं और हमारे जानवर।
हम्म, क्यों ना हम एक काम करें आनंद, तुम्हारे पास जो भी पैसा है तुम लाकर मुझे दो, मैं रजिस्ट्रार से तुम्हारे नाम जमीन ले लूंगी। फिर वहाँ हम खेती करेंगे मिलकर और तुम्हारे माँ बाबा को दिखा देंगे कि सपने सच भी हो सकते हैं। पहली बार आनंद के सपने का किसी और ने भी हाथ थामा था और आनंद सारा पैसा ले जाकर पायल को दे देता है। मैं कल ही रजिस्ट्री कराती हूँ। पायल चली गई और आनंद उसका इंतजार करने लगा, मगर वो कभी लौट कर नहीं आई। पायल के ना आने पर आनंद का विश्वास और उसके सपने भी उसके साथ ही टूट गए।
और बेटी, इंसान की असली मौत ही तब होती है जब वो सपने देखना बंद कर दे। आनंद भी तब से ऐसा ही हो गया, मगर तेरे आने के बाद वो फिर से जी उठा है। कियारा की आंखों में आंसू थे, वो आनंद का दर्द महसूस कर सकती थी। मैं उड़ान दूंगी मेरे आनंद बाबू के सपनों को। और कियारा गांव से शहर लौट आती है। आनंद कियारा को जाता देख रहा था। उसकी आंखों में उम्मीद बुझ सी गई थी और वो फिर से उदास रहने लगा। कुछ दिन बाद जब वो फिर से नदी के किनारे बैठा था तो उसे फिर से कियारा के डूबने की आवाज आई। वो उस ओर भागा, मगर वहां कोई नहीं था।
तू भी कितना पागल है आनंद, शहरी लोग लौट कर थोड़ी आते हैं।
जैसे ही वो पलटता है, कियारा उसके सामने गांव के कपड़ों में एक लिफाफा लेकर खड़ी थी। लौट कर आते हैं, जो तुम्हें प्यार करते हैं वो जरूर लौट कर आते हैं। ये तुम्हारे लिए मेरे छोरे। और कियारा आनंद को चूमती है। आनंद लिफाफा खोलकर देखता है तो उसमें एक रजिस्ट्री थी।
ये क्या कियारा?
ये तुम्हारा सपना है आनंद, हमारा सपना, हमारा घर और हमारी नई जिंदगी जो हम अपने हाथों से बनाएंगे। इस जमीन पर एक कच्चा घर, ढेर सारे जानवर, खेती और बस हम तुम। आनंद ये सुनकर रोता हुआ कियारा से लिपट जाता है।
आज पहली बार लग रहा है कि मेरे सपने को कोई साथ जी रहा है।
तो बाबू, हर शहर की गोरी आपके पैसे के लिए, आपके प्यार के लिए भी पागल हो सकती है, समझे बुद्धू? अब बारी है अपने माँ बाबा को करके दिखाने की।
जी मेरी छोरी। वैसे मैडम, आप इन कपड़ों से ज्यादा छोटे कपड़ों में अच्छी लग रही थी।
अच्छा जी, मगर मैं तो यही पहनूंगी, गांव की छोरी की तरह। वो क्या है ना, मेरे छोरे को यही पसंद है। क्यों आनंद बाबू? <laughs>
<laughs>
और आनंद कियारा के साथ साहूकार साहूकारनी का आलीशान घर छोड़कर वहां से दूर जाकर खेत में अपना छोटा सा सपनों का घर बनाकर रहने लगता है। शहर की गोरी और गांव के छोरे का ऐसा मिलन तो बहुत ही कम देखने को मिलता है। ऐसी ही और भी रोमांचक कहानियां देखने के लिए देखते रहिए हमारे चैनल anim stories को। Thanks for watching.
गरीब बेटी का नसीब। सांत्वना और राशि के बीच में लड़ाई चल रही है क्योंकि आज राशि ने सांत्वना के जूते पहन लिए थे और वह उसके जूते पहनकर बाहर चली गई थी। बोला था ना मेरे सामने से दूर रहा कर, एक बार में समझ नहीं आता है क्या तुझे? चल हट मेरे सामने से। अरे सांत्वना, मैंने बोला ना कि मुझे अपने स्कूल के दोस्तों के साथ किसी काम से बाहर जाना था, इसलिए जल्दीबाजी में मैंने तुम्हारे जूते पहन लिए, मुझे माफ कर दो। राशि सांत्वना को बहुत समझाती है, लेकिन वह तो राशि की बात समझने के लिए बिल्कुल तैयार ही नहीं थी और गुस्से में अपनी माँ को बुला लेती है। और जैसे ही उसकी माँ कमरे में आती है, वह रोने का नाटक करने लगती है। तूने मेरी बेटी को फिर रुला दिया, बस तेरा यही काम है क्या, दिन भर रुलाती रहती है।
हमने कुछ गलत नहीं किया है, सच्ची कुछ नहीं किया। चुप कर, ज्यादा मुझसे जुबान लड़ाने की कोशिश मत कर, समझी, नलायक कहीं की। और सांत्वना की माँ भी अपनी बेटी को समझाने की बजाय उल्टा राशि पर ही बरस पड़ती हैं। वैसे भी घर में हमेशा यह सब ही चलता रहता था। बेचारी राशि तो हमेशा डांट ही खाया करती थी। तो सबकी आवाज सुनकर वहां पर राशि की माँ भी आ जाती है और वह पूछती है कि आखिर क्या बात है। तो निर्मला उसको गुस्से में सारी बातें बता देती है। अमृता को भी लगता है कि यह तो छोटी सी बात है, लेकिन वह सांत्वना की माँ को कुछ भी नहीं कहती है, क्योंकि अगर वह कुछ भी कहती तो उसकी माँ गुस्से में राशि और उसकी माँ को न जाने क्या क्या कह देती। माफ कर दीजिए दीदी, बच्ची है, इससे गलती हो गई, माफ कर दीजिए। इसी बीच निर्मला के पति बाल सुदन की किचन से जोर से आवाज आती है।
लो, हो गया सत्यानाश।
सभी लोग किचन की ओर जल्दी से जाते हैं तो सभी लोग देखते हैं कि गैस में चढ़ाई हुई सारी की सारी दाल जल चुकी है। यह देखकर निर्मला आग बबूला हो जाती है और राशि की माँ को खरी खोटी सुनाने लगती है। अरे इन लोगों को थोड़ी पता है कि पैसे कैसे कमाए जाते हैं, इनको तो बैठे बैठे मुफ्त का खाना जो मिल रहा है। अरे चेतन के मरने के बाद यह दोनों तो हमारे सीने पर आकर बैठ गई हैं। अब हमें यहाँ पता चलता है कि अमृता बालसुदन के छोटे भाई चेतन की बीवी है और चेतन की मृत्यु किसी एक्सीडेंट में हो गई थी। चेतन के इस दुनिया से चले जाने के बाद बालसुदन ने ही दोनों के पालन पोषण का जिम्मा लिया था, लेकिन वह यह जिम्मेदारी सही से नहीं निभा पा रहे थे। बालसुदन अपनी बीवी को समझाने की बजाय उसी का ही साथ दिया करता था। उस दिन भी घर में हमेशा की तरह तमाशा होता है और अमृता कुछ भी नहीं बोल पाती है क्योंकि वह मजबूर थी। अगर वह कुछ बोलती तो शायद वे दोनों उसको और उसकी बेटी को घर से निकाल देते।
अच्छा ये सब ड्रामा छोड़ो, जाकर पापड़ देखो। विनय प्रताप के घर से बहुत सारा पापड़ का ऑर्डर आया है आज।
दरअसल बाल सदन का पापड़ का व्यापार था, जहां विभिन्न प्रकार के पापड़ बनाए जाते थे। राशि की मां और राशि के बनाए हुए पापड़ पूरे शहर में काफी फेमस थे और बेचारी इस बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए दिन रात मेहनत किया करते थे। वहीं निर्मला आराम से बैठकर उसको बस देखा करती थी। वैसे राशि के अलावा वहां पर दो तीन औरतें और भी काम किया करती थी, लेकिन जिस तरीके से दोनों माँ बेटी काम संभालती थी वैसा और कोई नहीं संभाल पाता था। चलिए अब यहाँ पर खड़े होकर मुंह क्या देख रही हो, जाइए जाकर पापड़ बनाइए। आज आप दोनों को खाना नहीं मिलेगा क्योंकि आपने आज मेरी दाल खराब कर दी है। इतना कहकर निर्मला सांत्वना और उसके पापा वहां से चले जाते हैं। अब इसका मतलब यह था कि राशि और उसकी माँ को बैठकर सारा के सारे पापड़ रात तक बनाने होंगे, नहीं तो यह लोग मिलकर उन दोनों का जीना मुश्किल कर देंगे। उस दिन अचानक से राशि की माँ का सिर बहुत दर्द होने लगता है, इसलिए बेचारी राशि को अकेले ही सारे पापड़ खुद बनाने पड़ते हैं। बेचारी को शाम तक बैठकर पापड़ बनाने पड़ते हैं। तभी वहां पर एक काम करने वाली दो औरतें उन दोनों को देखकर बातें कर रही थी।
देखो तो निर्मला और उसके पति को इन दोनों पर बिल्कुल भी तरस नहीं आता। अरे अमृता पर तरस खाना तो छोड़ो, बेचारे उसकी बेटी राशि को देखो, उस पर भी तरस नहीं खाते ये दोनों। अरे यही होता है, क्या करें, बेचारी राशि के पापा जो खत्म हो गए इतनी जल्दी, और ताऊ को देखो कोई मतलब नहीं है इससे। बेचारी गरीब बेटी का नसीब ऐसा ही है, और ना जाने इसके नसीब में आगे क्या क्या लिखा है। वही निर्मला की बेटी को देखो कितने ऐशो आराम से रहती है। देख लो भाई, इसे कहते हैं नसीब। खैर छोड़ो, अब हम भी अपने घर चलते हैं, ठीक है? और दोनों इतना कहकर अपने अपने घर को चली जाती हैं। वहीं उन दोनों औरतों की बातें राशि सुन लेती है। उसे काफी बुरा लगता है, लेकिन वह कर भी क्या सकती थी। देखना, इस गरीब बेटी का नसीब भी जल्दी बदलेगा और मेरे साथ मेरी माँ का भी। मैं आपसे वादा करती हूँ माँ। तो ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और अचानक से एक दिन फिर एक बड़ी मुसीबत दोनों माँ बेटी पर आ पड़ती है। तीनों बाप बेटी और माँ अमृता के पास आते हैं।
अच्छा राशि बेटा, झूठ बोलने के साथ साथ अब तूने चोरी करना भी शुरू कर दिया है।
जी जी, आपको जो कुछ भी कहना है हमसे कहिए, लेकिन हमारी बेटी पर चोरी का इल्जाम तो ना लगाइए। अरे तेरी बेटी चोर है तो उसे चोर ना कहें तो क्या राजा कहें? लेकिन हमने कोई चोरी नहीं करी है, मेरा यकीन कीजिए, हम चोरी क्यों करेंगे भला? यह देख, मेरे पर्स में पूरे पचास हजार रखे हुए थे और अब यहाँ से गायब हैं। देख, ज्यादा ड्रामा मत कर, सीधे सीधे बता दे कि तूने पैसे कहाँ रखे हैं। मम्मी, मुझे तो पक्का पता है कि इसी ने ही पैसे चुराए हैं। कल रात में खाना खाने के बाद ही हमारे कमरे में भी आई थी। तब क्या, निर्मला अपनी बेटी की ये बात सुनकर बौरा जाती है और गुस्से में बार बार राशि से पूछने लगती है कि उसने पैसे कहाँ छुपाए हैं, लेकिन उसे तो कुछ पता ही नहीं। बहुत देर तक जवाब ना मिलने पर निर्मला और उसके पति उन दोनों को घर से बाहर निकाल देते हैं। घर से बाहर निकाल दिए जाने के बाद दोनों माँ बेटी बड़ी कठिनाइयों से अपना गुजारा करती हैं। दरअसल अमृता की एक पुरानी दोस्त थी प्रभा। वे दोनों उसी दोस्त के घर में कुछ दिन के लिए रहते हैं। तभी राशि को आइडिया आता है कि वह लोग क्यों ना अपना घर से पापड़ का बिजनेस शुरू कर दें। दोनों माँ बेटी मिलकर पापड़ बनाकर पूरी जगह घूम घूम कर पापड़ बेचना शुरू कर देती हैं। धीरे धीरे उनका पापड़ लोगों को काफी पसंद आने लगता है और उन दोनों का बिजनेस भी जल्दी ही चल पड़ता है। फिर क्या, देखते ही देखते दोनों के पास काफी पैसा आने लगता है और वे दोनों अपना खुद का मकान भी खरीद लेती हैं। वैसे इन दोनों के काम में प्रभा भी साथ दिया करती थी, इसलिए दोनों लोग प्रभा को उनका सारा कर्जा चुका देती हैं और उन्हें बहुत धन्यवाद देती हैं। वहीं दूसरी ओर बाल सदन का पापड़ का बिजनेस कुछ खास नहीं चल रहा था, क्योंकि जब राशि और उसकी माँ यहाँ रहती थी तो वह दोनों काफी अच्छे और स्वादिष्ट पापड़ बनाया करते थे। लेकिन उन दोनों के यहाँ से चले जाने के बाद पापड़ किसी को भी ज्यादा पसंद नहीं आते थे।
और देखते ही देखते उनका बिजनेस ठप पड़ गया और बाल सुदन को कोई और नौकरी ढूंढनी पड़ी। तभी वह दो औरतें आकर निर्मला उसके पति को समझाती हैं कि उन दोनों ने उसको घर से निकालकर काफी बड़ी गलती की है, क्योंकि पापड़ का बिजनेस बढ़ाने में दोनों माँ बेटी का ही ज्यादा हाथ था और उन दोनों ने उसी को घर से निकाल दिया, क्योंकि अब निर्मला के घर में तो उन लोगों को कोई काम नहीं मिल रहा था, इसलिए वे दोनों राशि के यहाँ जाते हैं काम करने के लिए और उन्हें वहां पर काम मिल भी जाता है। अरे देखो तो कैसे इस गरीब का नसीब एकदम बदल गया। जब पहले अपने ताऊ के घर में रहती थी तो उनकी किस्मत चमक गई। हाँ सही है, और जब अब उनसे अलग हो गई है तो अपनी माँ की किस्मत चमका रही है। और यह दोनों बातें माँ बेटी सुन लेती हैं और खुश होती हैं। वहीं दूसरी ओर अभी भी निर्मला की अकड़ नहीं गई थी। वह अपने पति और अपनी बेटी के सामने बार बार राशि और उसकी माँ को चोर बोला करती थी। तभी एक दिन जब सांत्वना बाहर गई हुई थी तो वह सांत्वना का बैग चेक करती है। बैग चेक करने पर उसे एक महंगा लैपटॉप मिलता है, यानी कि इसका मतलब यह था कि सांत्वना ने ही वह पचास हजार चुरा कर यह लैपटॉप लिया था। अब उसके मन में पछतावा और आंखों में सिर्फ आंसू थे। वो जल्दी से दौड़कर अपने पति के पास जाती है और उन्हें वह लैपटॉप दिखाकर सारी बातें बता देती है। दोनों को अपने किए पर काफी पछतावा होता है और वे दोनों राशि और उसकी माँ के पास जाकर उन दोनों से माफी मांगते हैं, लेकिन वो कभी फिर से एक साथ नहीं रहते। कमल एक शिक्षक है और उसकी पोस्टिंग हाल ही में राणापुर नामक एक गांव में हुई है और उसे वहां पर बच्चों को पढ़ाना और वहां के लोगों से मेलजोल रखना काफी पसंद है। वैसे वह आज बहुत खुश है क्योंकि वह उमा से अपने दिल की बात बताने जा रहा था। दरअसल उमा राणापुर की ही एक निवासी है और जिस स्कूल में कमल पढ़ाता है उसी स्कूल में उसका छोटा भाई छोटू पढ़ता है और वहीं पर कमल ने उस गांव की गोरी उमा को देखते ही पसंद कर लिया था। जब वह अपने भाई को स्कूल छोड़ने और लेने आया करती थी, उमा का रंग काफी गोरा था, इसलिए वह उमा को गांव की गोरी कहता था और वैसे भी उसने बहुत सारे लोगों को उमा की गांव की गोरी कहते सुना था। तो अब जानना यह था कि क्या उमा कमल को हाँ करेगी। तो कमल इंतजार कर रहा था कि कब उमा आए तो वो उसे अपने दिल की बात कहे। तो थोड़ी देर बाद उमा अपने भाई को लेने के लिए स्कूल आती है। कमल जैसे ही उमा को देखता है वह उसके छोटे भाई को लेकर उसके पास जाता है।
उमा, मुझे तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है, बस दो मिनट।
ठीक है बाबूजी। तो उमा छोटू को थोड़ी देर वहीं स्कूल के पास खड़े रहने के लिए बोलती है और वह कमल के साथ गेट के पास जाकर उससे बातें करने लगती है। वह देखती है कि कमल बातें करते समय काफी घबरा रहा है और वह उसे बार बार पूछने लगती है कि आखिर उन्हें क्या हुआ है।
मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ उमा, और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ।
हाँ कोई जल्दी नहीं है। तुम आराम से सोच समझ कर जवाब देना मुझे, मैं बुरा नहीं मानूँगा।
कमल के मुंह से ये बात सुनकर उमा काफी परेशान दिखती है और वहां से छोटू को लेकर जल्दी से घर चली जाती है। वहीं कमल को लगता है कि शायद उमा शर्मा रही होगी और बेचारा कमल उमा के जवाब का इंतजार करने लगता है। वहीं जब वह अगले दिन स्कूल जाता है तो देखता है कि छोटू कक्षा में नहीं आया हुआ है और ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और छोटू स्कूल में नहीं आता। उसे मन ही मन में डर लगने लगता है कि कहीं उमा और उसका भाई उसकी वजह से ही तो स्कूल में आना बंद नहीं कर रहे, तो वह उनके घर जाकर पता करने की कोशिश करता है।
छोटू स्कूल नहीं आता आजकल, वो ठीक तो है। मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा कि पूछ लूं। अरे छोटू और उमा तो अपने काकी के घर कुछ दिनों के लिए गए हैं बाबूजी। अच्छा ठीक है काका जी।
तब जाकर उसको सांस में सांस आती है, लेकिन उसको सच्चाई पता नहीं थी। तो ऐसे ही एक दिन जब स्कूल में छुट्टी थी तो कमल गांव घूमने के लिए निकला हुआ था कि तभी उसे उमा कुएं के पास पानी भरते हुए दिख जाती है। उस समय गांव की और भी लड़कियां वहां पर थी। बेचारे कमल ने अपने दिल का इजहार तो उसे कह दिया था, लेकिन उसे अभी भी जवाब नहीं मिला था, इसलिए वह जवाब मांगने के लिए उमा के पास जाता है।
क्या हुआ उमा, तुम बस मुझे हाँ या ना तो कहो, नजरअंदाज क्यों कर रही हो?
उमा जवाब नहीं देती और वहां से जाने लगती है कि तभी कमल भी उसका पीछा करते करते गलियों में पहुंच जाता है।
अरे कुछ तो कहो उमा, ऐसा मत करो प्लीज।
हम आपसे प्यार नहीं करते,
लेकिन क्यों?
क्योंकि हमें शहर के छोरों पर कोई भरोसा नहीं है। हम आपको बताना तो नहीं चाहते थे, लेकिन हमें अब आपको सब बताना ही पड़ेगा।
हाँ बताओ।
दरअसल इससे पहले भानु नाम का एक शहर का छोरा हमारे गांव में नौकरी करने आया था। उसने भी हमको बिल्कुल आपकी तरह ही पसंद कर लिया था और हम और हमारे परिवार बेवकूफ की तरह उसकी बातें मानते गए।
लेकिन मैं उसकी तरह नहीं हूं उमा।
उसने हमसे शादी करने का भी वादा किया था, लेकिन जब शादी का दिन आया तो वो शादी छोड़कर भाग गया, जिससे हमारे परिवार की बहुत बदनामी हो गई। इसलिए कमल बाबूजी, हम दोबारा शहर के छोरों पर विश्वास नहीं कर सकते।
लेकिन हर शहर का छोरा एक जैसा नहीं होता है उमा, विश्वास करो।
बाबूजी, अब हमें जाना होगा। अगर मेरे पिताजी ने आपको मेरे साथ देख लिया तो बहुत परेशानी हो जाएगी। और इतना कहकर उमा वहां से चली जाती है, लेकिन कमल को भी उमा के लिए काफी बुरा लग रहा था। इसके बाद से वह बस कोई उपाय ढूंढे जा रहा था जिससे कि वह उमा का दिल जीत सके। वहीं जब शांतनु को यह बात पता चलती है कमल उमा के पीछे पड़ा हुआ है, तो वह उमा के पिताजी और उमा को भड़काने लगता है। शांतनु उमा के पड़ोसी का बेटा है।
अरे उमा, ये शहर के छोरों पर यकीन ना कर, ये सब बदमाश हो गए हैं।
तू सही कहता है। तो वहीं दूसरी ओर कमल छोटू से स्कूल में काफी घुल मिल जाता है और छोटू भी कमल को बहुत पसंद करने लगता है। तभी एक घटना स्कूल में घटित हो जाती है।
दरअसल एक दिन छोटू स्कूल में लगे हुए एक आम के पेड़ में आम तोड़ने के लिए चला जाता है कि तभी पेड़ की एक डाली टूट जाती है और वह नीचे आकर पत्थर के ऊपर गिर जाता है। उसे बहुत चोट लगती है। वह बहुत जोर से चिल्लाता है, जिससे कमल तुरंत दौड़कर उसके पास जाता है। जैसे ही छोटू को उस हालत में देखता है, वह तुरंत छोटू को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है।
बच्चे का एक हाथ टूट चुका है कमल जी, लेकिन आप चिंता मत करिए, थोड़ा समय लगेगा लेकिन ठीक हो जाएगा।
और तभी वहां पर छोटू के परिवार वाले आ जाते हैं। उस समय वहां पर शांतनु भी था। तो वही जब छोटू के पापा डॉक्टर से बात करते हैं तो डॉक्टर उन्हें कुछ रुपए जमा कराने के लिए बोलते हैं, लेकिन अभी तो उमा के पापा के पास इतने पैसे नहीं थे।
आप सभी लोग पैसे की चिंता मत कीजिए, पैसे मैं दे दूंगा।
उमा के पापा उससे पैसे लेने के लिए बिल्कुल भी नहीं मान रहे थे, लेकिन कमल चुपचाप जाकर हॉस्पिटल में सारे पैसे जमा कर देता है, जिसके कारण छोटू का इलाज जल्दी ही शुरू हो जाता है और वह धीरे-धीरे ठीक भी होने लगता है। कमल का व्यवहार सबके प्रति अच्छा था और वह छोटू को देखने के लिए रोज हॉस्पिटल आया करता था और उसके लिए खाना भी लाया करता था। तो अब उमा और उसकी माँ को समझ में आने लगा था कि हर शहर का छोरा एक जैसा नहीं होता। उमा के पिताजी अभी भी कमल को पसंद नहीं करते थे। तभी एक हादसा उनके साथ भी हो जाता है। दरअसल एक दिन जब वह अपने ठेले में सब्जी बेच रहे थे तो अचानक से एक बेकाबू गाड़ी आती है और उन्हें टक्कर मार देती है, जिससे उनका वहीं पर बहुत सारा खून बह जाता है। तो उन्हें अस्पताल ले जाया जाता है और वहां पर उनका परिवार भी पहुंच जाता है।
एक्सीडेंट होने के कारण इनका बहुत सारा खून बह गया है, इसलिए खून की जरूरत है, जल्दी बंदोबस्त करना होगा, नहीं तो इनकी जान भी जा सकती है।
तभी कमल वहां पर आता है और वह खून देने के लिए तैयार हो जाता है। खुशकिस्मती से उनका खून उमा के पिताजी से मैच भी कर जाता है। तो इसी घटना के रात दो बजे उमा कमल के पास जाती है और उससे माफी मांगती है। बाबूजी, आपने इस गांव की गोरी का दिल जीत लिया है। ये सुनकर कमल बहुत खुश हो जाता है कि तभी वहां पर शांतनु आ जाता है।
अरे जल्दी से सीढ़ियों के पास चलो, जल्दी देखो।
दोनों उसकी बात सुनकर घबरा जाते हैं और जल्दी से सीढ़ियों के पास जाते हैं कि तभी शांतनु दोनों को सीढ़ी से धक्का दे देता है। वहीं कमल तो नीचे गिर जाता है, लेकिन उमा शांतनु के शर्ट के कॉलर को पकड़ लेती है और उससे लड़ने
बड़ी गांव की गोरी है ना तू, बड़ी चली है मुझे ठुकरा कर शहर के छोरे से शादी करने, तू तो यहीं पर मरेगी समझी।
कि तभी वहां पर उमा की माँ आ जाती है और उसे एक मोटी लकड़ी से मारने लगती है। मेरी लड़की को मारेगा तू, ये ले और ले। और यह सब शोर शराबा सुनकर हॉस्पिटल का स्टाफ भी वहां पर पहुंच जाता है और शांतनु को पकड़ लेते हैं। वहीं कमल के हाथ पैर और सिर में काफी चोट आ गई थी, लेकिन वह कुछ दिनों में ठीक हो जाता है। तो कुछ दिन बाद उमा और कमल की शादी होने वाली होती है और उमा के माता-पिता कमल को अपना चुके हैं। वहीं दूसरी ओर कमल के माता-पिता भी शहर से आए हुए हैं अपनी दुल्हन को देखने के लिए और यह बात सारे गांव वालों को पता चल जाती है। तो एक दिन जब उमा और कमल बाजार अपनी शादी की शॉपिंग करने के लिए गए हुए थे तो वहां वे दो लड़कियों को बात करते हुए सुनते हैं।
अरे वो देखो, ये वही गांव की गोरी है ना जिसको शहर का छोरा मिल गया है। हम्म। हाँ भाई, बड़ी किस्मत वाली है। गांव की गोरी सुना है वो शहर का छोरा बहुत प्रेम करता है उससे। तभी वहां पर एक और लड़की आती है और कहती है, अरे चिंता ना करो, तुम दोनों को भी इससे अच्छा शहर का छोरा मिल जाएगा। <laughs> उमा और कमल इन तीनों की बातें सुनते हैं और हंसने लगते हैं और खुशी-खुशी शॉपिंग करके घर चले जाते हैं।
एक शहर में मानिक अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ रहता था। मानिक का बड़ा बेटा रोहित और छोटी बेटी मोहिनी है। एक वर्ष पहले मानिक की पत्नी नदी में डूब गई थी। मानिक ने बहुत ढूंढा, लेकिन वो अपनी पत्नी को कहीं भी नहीं खोज पाया, जिसके बाद उसने सारी उम्मीद छोड़ दी और फिर अकेले ही कमाकर अपने बच्चों का पेट भरने लगा। मानिक और उसके बच्चे मिलकर खाना बनाते थे और तब अपना पेट भरते थे, लेकिन गरीबी, माँ की मौत और पड़ोस में रहने वाली बूढ़ी काकी ने रोहित और मोहिनी को बहुत परेशान किया हुआ था। एक दिन सुबह सुबह मानिक अपना रिक्शा लेकर जा रहा था, तभी मोहिनी ने रोका।
पापा, शाम को खिलौने लेकर आओगे ना?
हाँ बेटी, मैं सोचकर तो ऐसे ही निकलता हूँ, लेकिन महादेव अभी चाहते नहीं है कि मैं रोटी के अलावा कुछ भी खरीद पाऊँ, लेकिन मैं बहुत जल्द तुम्हारे लिए खिलौने लेकर आऊंगा।
ठीक है पापा, मैं महादेव से प्रार्थना करूंगी कि जल्दी मुझे खिलौने मिल जाएं।
हाँ, मैंने तुम दोनों के लिए खाना बना दिया है और अब मैं काम पर जा रहा हूँ। तुम दोनों खाना खाकर स्कूल चले जाना।
मानिक रिक्शा लेकर चला गया। रोहित और मोहिनी स्कूल जाने के लिए तैयार होकर निकल गए। रास्ते में बूढ़ी काकी बैठी थी। जब बूढ़ी काकी ने बच्चों को स्कूल जाते हुए देखा तो काकी ने बच्चों को परेशान करने की सोची। मोहिनी, रोहित, आज फिर स्कूल जा रहे हो क्या?
हम तो रोजाना ही स्कूल जाते हैं।
तुमको स्कूल जाकर क्या मिलेगा? इससे अच्छा है कि तुम भी अपने पापा के साथ काम करो।
हमारे पापा ही हमें पढ़ने भेजते हैं।
तुम्हारा गरीब बाप तुम्हें दो समय की रोटी तो ठीक से दे नहीं पाता, स्कूल भेजकर सिर का बोझ बढ़ाया हुआ है।
हमें स्कूल चलना चाहिए।
हाँ भैया।
हाँ हाँ जाओ, मेरे पास भी इतना समय नहीं है कि मैं तुमसे बात करूंगी। मुझे शिवरात्रि की तैयारियां करनी है, मैं जा रही हूँ। काकी ये कहकर चली गई। रोहित और मोहिनी स्कूल चले गए। रोहित और मोहिनी ने स्कूल में अच्छे से पढ़ाई की और फिर घर वापस आने लगे। रास्ते में उन्हें शिव मंदिर दिखा।
भैया वो देखो, भोले बाबा का मंदिर है।
मैंने सुना है कि सारे बड़े लोग बाबा से मांगते हैं, हमें भी बाबा के पास चलना चाहिए।
हाँ भैया, मैं बाबा से सारी शिकायत करूंगी कि बाबा ने इतने दुख क्यों दिए।
दोनों बहन भाई जल्दी से मंदिर के दरवाजे पर पहुंचे और चप्पल और बैग बाहर रख दिए। जल्दी से चौखट को प्रणाम किया और शिवलिंग के सामने जाकर बैठ गए।
भोले बाबा, मैं आपसे नाराज हूँ। आपने मेरी माँ को छीन लिया और पापा से भी इतना काम कराते हो।
हाँ बाबा, स्कूल और घर के बाहर सभी लोग हमें परेशान करते हैं, लेकिन आप हमारी नहीं सुनते हो।
भोले बाबा, आप बोलते क्यों नहीं हो?
बाबा, मैं आपसे बात करने आया हूँ।
मंदिर के पुजारी पीछे खड़े होकर सब सुन रहे थे। मासूम नादान बच्चों की बातें सुनकर पुजारी मुस्कुराए और बच्चों के साथ बैठ गए।
बच्चों, महादेव तुम्हारी सारी बातें सुन रहे हैं। महादेव अपने बच्चों के लिए कोई कमी नहीं छोड़ते हैं।
फिर महादेव मुझसे कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं?
तुमने महादेव से जो मांगा है तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। तुम दोनों भी महाशिवरात्रि के दिन महादेव की पूजा करना, महादेव प्रसन्न हो जाएंगे। जो भी महादेव को पसंद है वो सब इनको चढ़ाना, ये तुम्हें सब कुछ तुम्हारी पसंद का दे देंगे।
पुजारी जी बच्चों को सलाह देकर अपने दूसरे कामों में लग गए। रोहित और मोहिनी सोच में पड़ गए।
भैया, क्या तुम भी वो ही सोच रहे हो जो मैं सोच रही हूँ?
हाँ मोहिनी, भोले बाबा को सब कुछ और बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें चढ़ाते हैं, लेकिन हमारे पास तो कुछ भी नहीं है।
लेकिन एक चीज है जो भोले बाबा को बहुत प्रिय है, वो हम बाबा के लिए ला सकते हैं।
क्या?
गंगा जल।
आइडिया तो सही है, लेकिन हम इतनी दूर जाएंगे कैसे?
भैया, कोशिश करके देखते हैं।
दोनों बच्चों ने अपना स्कूल बैग और चप्पल वहीं छोड़ दिए और महादेव की कांवड़ लेने चल दिए। रोहित और मोहिनी को कुछ भी अंदाजा नहीं था कि उन्हें कहाँ जाना है और कैसे जाना है, लेकिन वो एक अनजाने रास्ते पर चलते जा रहे थे।
हर हर महादेव, हर हर महादेव।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
दोनों को चलते चलते रात हो गई और वो एक नदी किनारे जा पहुँचे। सामने नदी को देखकर उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। रोहित और मोहिनी खुशी में नाचने लगे।
हम गंगा जी पहुंच गए, अब भोले बाबा के लिए गंगा जल लेकर चलेंगे।
हाँ, भोले बाबा बहुत खुश होंगे।
हाँ, और फिर हमसे बातें करने आएंगे।
दोनों बहुत खुश थे। मोहिनी की नजर एक मटके पर गई।
हमें गंगा जल ले जाने के लिए मटका भी मिल गया है, चलो जल्दी से चलते हैं।
रोहित और मोहिनी ने उस नदी से पानी ले लिया और जिस रास्ते से आए थे वापस उसी रास्ते जाने लगे। रात के समय रास्ता बहुत डरावना हो गया था क्योंकि वहाँ जंगल था। फिर भी रोहित और मोहिनी इतने खुश थे कि उन्हें कोई डर ही नहीं था और स्वयं शिव शंभू भी ये सब बैठकर देख रहे थे। बच्चों की मासूमियत और श्रद्धा देखकर महादेव बहुत खुश हुए। उन्होंने अपना हाथ उठाकर आशीर्वाद दिया। अगली सुबह तक बच्चे मंदिर पहुंच गए। मंदिर अभी तक खुला नहीं था।
अभी तो मंदिर खुला भी नहीं है।
हम तब तक मंदिर के बाहर सो जाते हैं।
दोनों बच्चों ने अपने मटके को पास में रख दिया और मंदिर की सीढ़ियों के बाहर ही सो गए। जब पुजारी जी ने सुबह उठकर मंदिर खोला तो देखा कि बच्चे वहीं सोए हैं। पुजारी ने रोहित और मोहिनी को जगाया।
बच्चों उठो, तुम कब से यहाँ सोए हो?
हम कुछ समय पहले ही आए हैं पुजारी जी।
इतनी सुबह क्यों आए?
हम महादेव की कांवड़ लेकर आए हैं।
<laughs> बेटा तुम दोनों अभी नींद में हो, अपने घर चले जाओ, सुबह आना है।
नहीं पंडित जी, रोशनी सही कह रही है, हम गंगा जल लाए हैं।
बेटा गंगा जी बहुत दूर है, इतनी जल्दी वहां से गंगा जल लाना संभव नहीं है। तुम गंदा पानी ले आए हो और अभी शिवरात्रि भी नहीं आई है।
हम महादेव के लिए लाए हैं तो उनको इस जल से नहलाकर ही जाएंगे।
मैं तुमको ऐसे नहीं करने दूंगा, ये गंदा पानी महादेव के ऊपर नहीं जाने दूंगा।
आप हमें महादेव के पास जाने से नहीं रोक सकते हो।
मैं तुम्हारा ये गंदा पानी ही बिखेर देता हूँ, ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी।
नहीं नहीं, ये मत करना। हम बहुत दूर से पैदल चलकर आए हैं, हमने खाना भी नहीं खाया।
पुजारी ने उनकी कोई बात नहीं मानी और जल का मटका उठाकर दूर फेंक कर मारा। बच्चे रोने लगे। मटका टुकड़ों में टूट गया। पुजारी मटके की तरफ देखकर तेज तेज हंस रहा था। बच्चे रोते हुए मटके को देख रहे थे। तभी टूटा हुआ मटका फिर से जुड़ गया और सारा जल उसमें वापस भर गया। ये देखकर सभी हैरान थे। मटका हवा में उड़कर गया और शिवलिंग के ऊपर सारा जल चढ़ गया। ये देखकर पुजारी बेहोश हो गया, लेकिन रोहित और मोहिनी के चेहरे खिल उठे। दोनों ने मंदिर के बाहर खड़े होकर ही आंख बंद करके हाथ जोड़कर शीश नवाया और फिर दोनों हाथ ऊपर करके हर हर महादेव बोलने लगे।
हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
तभी उन्हें एक आवाज आई।
मैं तुमसे प्रसन्न हुआ, तुम्हें जो भी चाहिए था उससे ज्यादा मैंने तुमको दे दिया है। अब तुम दोनों जल्दी से घर जाओ।
जैसे ही मोहिनी और रोहित ने आवाज सुनी, जल्दी से दौड़कर अपने घर चले गए। जब दोनों बच्चे अपने घर पहुंचे तो वो हैरान रह गए, क्योंकि उनके घर में राशन का बहुत सारा सामान था और बहुत सारे पैसे थे। घर भी अब बहुत सुंदर हो चुका था। जब उन्होंने अंदर जाकर देखा तो वहां मानिक के साथ उनकी माँ भी बैठी थी। बच्चे बहुत खुश हुए।
माँ आप?
हाँ बेटा, मैं नदी के बहाव के साथ बह गई थी, लेकिन मैं बहुत दूर थी और कल रात अचानक ही मेरी किसी ने मदद की और मैं यहाँ तक पहुँच गई।
रोहित और मोहिनी ने एक दूसरे की तरफ मुस्कुरा कर देखा। वो समझ गए थे कि महादेव ने उनको सब दे दिया। दो दिन बाद शिवरात्रि थी। रोहित और मोहिनी अपने मम्मी पापा के साथ मंदिर गए और बहुत सारा राशन का सामान और फल लेकर गए। सारा राशन का सामान और फल उन्होंने छोटे बच्चे और गरीब लोगों को बांट दिया। इस तरह सभी गरीबों की शिवरात्रि मन गई और कोई भी भूखा नहीं रहा। रोहित और मोहिनी अपने घर लौट आए और अब वो अच्छे स्कूल में पढ़ने जाने लगे। महादेव की कृपा हमेशा हमेशा के लिए उन पर हो गई। सभी शिव भक्तों को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। बोलो हर हर महादेव। Thanks for watching.
एक बड़े शहर में मोहन अपनी पत्नी करिश्मा के साथ रहता था। मोहन और करिश्मा बहुत अमीर हैं। दोनों का अलग अलग बिजनेस है। सुबह के समय दोनों ऑफिस जाने के लिए तैयार हो गए, लेकिन मोहन के फोन पर बार बार कॉल आ रही थी। क्या हुआ? कौन है? इतनी कॉल किसकी आ रही है?
क्या बताऊं, शोभा की कॉल आ रही है।
तुम्हारी बहन शोभा भी अजीब है। रक्षाबंधन आ रही है इसलिए कॉल कर रही है, या कुछ पैसे चाहिए होंगे। गरीब कहीं की। हाँ।
हाँ, ये कल से लगातार कॉल कर रही है।
तब तक फोन नहीं उठाओगी, ये कॉल करती रहेगी। इससे अच्छा है कि फोन उठा ही लो। ये भी शुक्र है कि कोई बड़ा फोन नहीं है, उस नोकिया बारह सौ से ही कॉल कर रही होगी।
ठीक है, इस बार फोन आएगा तो उठा लूंगा।
तभी मोहन दोबारा फोन बजा। मोहन ने फोन उठाया।
अ, हेलो
भैया, मैं बोलूँ हूँ शोभा।
हाँ हाँ बोल।
भैया, मैं कही रही कि राखी बंधन को त्योहार आ गयो है।
हाँ मुझे भी पता है।
भैया, मैं आवो चाहूँ तुमको राखी बांधने।
कोई जरूरत नहीं है।
अरे ऐसे कैसी जरूरत ना है, ई बहाने से तुमसे और भाभी से मिली लेवे है और राखी को मामूला सा धागा हमेशा तुम्हारी मदद करे है।
हाँ हाँ ठीक है, मैं फोन रख रहा हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है। और हाँ, यहाँ मत आना, तो जैसी गरीब गवार से बेइज्जती होगी मेरी, समझी? दोबारा फोन भी नहीं करना।
फोन कट गया। <laughs> राखी बांधकर रक्षा करेगी, इस पर अपनी रक्षा तो हुई नहीं आज तक।
अरे छोड़ो उसको, उसके लिए हम अपना समय बर्बाद नहीं करेंगे।
तुम्हारी छोटी बहन मोना भी आ रही है।
हाँ, मोना तो शान है हमारी, अच्छी पढ़ी लिखी है, अच्छा कमाती है, इसीलिए सोसाइटी में बहुत इज्जत मिलती है।
हाँ, लेकिन तुम्हारे माँ बाप तो मर गए और इस गवार को छोड़ गए।
मुझे समझ में नहीं आता कि इतना मना करने के बाद भी पीछे क्यों पड़ी रहती है।
मुझे लगता है कि अब हमें अपने अपने ऑफिस निकलना चाहिए।
हाँ चलो चलते हैं।
दोनों अपनी अपनी गाड़ी में चले गए। जब मोहन और करिश्मा शाम को वापस अपने घर लौटे तो उन्होंने देखा कि शोभा हाथ में एक थैला लेकर दरवाजे पर खड़ी है। उसने गंदी सी साड़ी पहनी है और वॉचमैन उसको वहां से जाने के लिए बार बार बोल रहे हैं। करिश्मा ने शोभा को पहचान लिया, लेकिन उसने गाड़ी नहीं रोकी और सोसाइटी के अंदर चली गई। उसके बाद मोहन भी अंदर जा रहा था कि वॉचमैन ने रोका।
साहब जी, ये औरत यहाँ से नहीं जा रही है, ये आपका नाम ले रही है कि आपकी बहन है ये, लेकिन इसकी हालत से आपकी बहन नहीं लगती है।
अरे तो हमका झूठ बोल रहे हैं, ये हमारे भैया हैं। नमस्ते भैया, कैसे हैं? हम तुम्हारी बहन शोभा तुम्हें राखी बांधवे आई है।
वॉचमैन, मेरी कोई बहन नहीं है। बड़े लोगों के पीछे लोग ऐसे ही आते हैं और अपना रिश्ता बताते हैं।
अरे भैया, तुम हमें ना पहचानो का, हम गांव से आए रहे शोभा।
What the hell, ठीक से नाम लेना भी नहीं आता, न जाने कहां कहां से चले आते हैं टाइम खराब करने के लिए। वॉचमैन, इसे बाहर निकालो।
मोहन अपनी गाड़ी लेकर अंदर चला गया। वॉचमैन ने शोभा को धक्का दिया। शोभा जमीन पर गिर पड़ी। शोभा की आंखों से आंसू बह रहे थे। सब सोच रहे कि बहन मायके में कुछ लेवे आई रही, लेकिन बहन तो अपना हक भी छोड़ देवे। अब तक समय समय पर शोभा का अपमान होता रहा, लेकिन आज इतनी ज्यादा बेइज्जती से शोभा बिल्कुल टूट चुकी थी। वो चुपचाप वापस लौट गई। रक्षाबंधन का दिन आया और दिन ढलने से पहले मोहन की छोटी बहन मोना भी आ गई। मोहन और करिश्मा मोना के आने से बहुत खुश थे। मोना ने वेस्टर्न ड्रेस पहनी थी, उसकी पर्सनालिटी अलग ही दिख रही थी। मोहन और करिश्मा उसे मॉल लेकर गए। भैया भाभी, आप कितने अच्छे हो। मुझे आप दोनों की वजह से माँ पापा की कमी कभी महसूस नहीं होती है। आप दोनों बहुत अच्छे हो। तुम मेरी ननद कम और बहन ज्यादा हो। लव you भाभी, आप बहुत अच्छी हो।
<laughs> अरे हाँ हाँ, भैया तो अच्छे नहीं है ना, सिर्फ भाभी ही अच्छी है।
भैया आप भी।
हाँ हाँ, मैं सही कह रहा हूँ।
भैया आप दोनों अच्छे हो।
अच्छा ठीक है, अभी तुम्हें जो भी खरीदना है खरीद लो।
मोना ने खूब शॉपिंग की और घर आ गए। भैया अब मैं आप दोनों को राखी बांध देती हूँ, फिर मुझे वापस घर निकलना है। मोना ने दोनों को राखी बांधी और मोहन और करिश्मा ने भी मोना को गिफ्ट्स दिए और बहुत प्यार से विदा किया। मोना अपने घर खुशी खुशी चली गई। शोभा अपने घर चली गई थी। शोभा का पति राजकुमार रिक्शा चलाने जा रहा था। शोभा ने किसी को भी अपने अपमान के बारे में नहीं बताया था। शोभा की बेटी परी भी स्कूल जा रही थी। शोभा ने सारा काम किया, लेकिन अपने दर्द को छुपाए रखा। शोभा ने अपने पति राजकुमार और परी को खाना बनाकर दिया। दोनों चले गए। तभी उसकी एक पड़ोसन रानी आई और शोभा से कहा, अरे शोभा बहन, भैया के पास से जल्दी वापस लौट आई हो? हाँ। जे का बात हुई, तुम भैया के यहाँ जावे खातिर पैसा उधार ली हो तो कुछ दिन रुकवे जाती, तभी तो मन लगतो कि हम मायके में आए रहे। हम भैया को राखी बांधवे खातिर अपने ऊपर कर्ज किए, अब मेहनत मजदूरी से सब उतारेंगे। चलो बहन, अब जाऊं हूँ। रानी कहकर चली गई, लेकिन शोभा को वो दिन याद आ गया जब उसने चुपके से अपने भाई के पास जाने के लिए अपना मंगलसूत्र गिरवी रखा था, लेकिन भाई ने उसको धक्के और अपमान और जलालत के अलावा कुछ नहीं दिया। एक बार बहन कहकर भी नहीं पुकारा। शोभा की आंखों से आंसू बहने लगे। शोभा सदमे से बाहर नहीं आ पा रही थी, इसलिए उसे बुखार आ गया और उसका पूरा बदन जल रहा था। लेकिन रानी को मंगलसूत्र भी वापस लाना था, इसलिए वो मजदूरी करने चली गई। वो अपने सिर पर पत्थर रेत ढो रही थी, जो एक घर बनाने में काम आ रहा था। वो करहाते हुए काम कर रही थी, लेकिन उसने हार नहीं मानी और दिन भर काम किया। उसके काम करने की ये प्रक्रिया ऐसे ही चलती रही और कुछ महीनों में उसने राखी बांधने का सारा कर्जा उतार दिया और फिर अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए काम करने लगी।
दस साल बाद। दस साल ऐसे ही बीत गए, लेकिन मोहन और करिश्मा के लिए ये दौर बहुत कठिन था, क्योंकि उसका बिज़नेस पूरा डूब गया था और उनके ऊपर बहुत सारा कर्ज भी हो गया था।
करिश्मा, हमारे ऊपर बहुत कर्ज हो गया, इस स्थिति में कोई रिश्तेदार भी मदद नहीं करेगा।
मैंने मोना से कई बार मदद मांगने की कोशिश की, लेकिन मोना ने मना कर दिया।
उस समय उसके पास पैसे नहीं होंगे, इसीलिए मना किया होगा। मैं अभी बात करता हूँ।
हाँ, आज तुम मोना को कॉल करो, क्योंकि आज हमारे पास घर भी नहीं है, कोई ठिकाना नहीं है, खाने के लिए रोटी तक नहीं है।
कल राखी बंधन भी है, तो मोना राखी बांधने भी तो आएगी।
हाँ, मोहन ने बहुत उम्मीद से अपनी प्यारी बहन मोना को कॉल की। मोना ने फ़ोन उठाया। हाँ भैया, बताइए।
मोना, कल राखी बंधन है।
हाँ जानती हूँ, यही कहोगी कि मैं आपको राखी बांधने न आऊं, आपको आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है ना?
नहीं नहीं बहन, समय है बदलता रहता है, इसलिए तू कल आ जाना।
सॉरी भैया, मेरे पास फालतू में इतना टाइम नहीं है कि मैं आपके पास आऊंगी।
तू ऐसे क्यों कह रही है? अच्छा मोना, मुझे एक और काम था, कहते हुए अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन मजबूरी है बहन।
आपको पैसे के अलावा कोई काम नहीं हो सकता, इसलिए ऐसा कीजिए कि फोन रखिए और दोबारा फोन मत करना। आज गरीबी की वजह से मोहन को भी वही दिन देखना पड़ा। मोहन ने फोन कट कर दिया और तेज तेज रोने लगा। उसे अपनी पत्नी करिश्मा को भी सारी बात बताई।
अब भगवान के अलावा कोई सहारा नहीं है। हम यहाँ मंदिर के बाहर भिखारियों की लाइन में बैठ जाते हैं।
मुझे मोना से ये उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी।
किसी से कोई शिकायत मत करो, क्योंकि ये सब कर्मों का फल है। जो भी हमने किया है वही सब वापस मिल रहा है।
मोहन और करिश्मा ने उसी को अपना तकदीर मान लिया और मंदिर के बाहर रहने लगे। अगले दिन रक्षाबंधन का दिन था। एक आदमी ने आकर शोर मचाया।
सुनो सभी, हर बार की तरह इस बार भी हमारी मुंह बोली बहन आ रही है। सभी लाइन से बैठ जाइए, सभी बच्चे भी एक साथ बैठ जाइए।
वहां उपस्थित सभी भिखारी एक लाइन में बैठ गए। मंदिर के सामने मर्सिडीज आकर रुकी। उसमें से शोभा, उसका पति और बेटी उतरे। उनके साथ उनका ड्राइवर भी था। उन्होंने पहले मंदिर में पूजा की और फिर सभी को दान करना शुरू कर दिया। शोभा ने सभी भिखारियों को अपना भाई बनाया हुआ था। वो गरीबों को ही राखी बांधती थी और उन्हें उपहार देती थी। शोभा सभी को राखी बांध रही थी, तभी उसके भाई मोहन ने भी हाथ आगे बढ़ा दिया। जब शोभा ने अपने भाई मोहन को देखा तो उसके होश उड़ गए। भैया
<laughs> हाँ बहन, मुझे माफ कर दे और आज अपने इस गरीब भाई को भी राखी बांध दे। <laughs>
भैया, भाई कभी गरीब नहीं होते। आप ऐसे क्यों सोच रहे हो? चलिए घर चलिए। मोहन और करिश्मा ने शोभा से माफी मांगी।
बहन, मैं तेरे घर जाने लायक नहीं हूँ।
भैया, अब तो दस साल पहले वाला वक्त भी नहीं बचा है, फिर आप क्यों वो बातें याद कर रहे हो? अब मैं भी स्कूल में पढ़ाई कर चुकी हूँ। परी ने भी अपनी कंपनी खोल ली है, बहुत कुछ बदल चुका है, फिर आप क्यों इतना सीरियस हैं?
वाह बहना, तू भी इंग्लिश सीख गई।
आपके जितनी नहीं, थोड़ी बहुत सीखी हूँ। सभी हंसने लगे। शोभा ने अपने भाई भाभी को गाड़ी में बिठाया।
मैं तो आज पहली बार मर्सिडीज में बैठा हूँ।
भैया, आज से अपनी ही समझिए।
कुछ देर में गाड़ी ने एक बड़ी सी हवेली में प्रवेश किया, जिसको देखकर मोहन और करिश्मा खुद पर शर्मिंदा हो रहे थे। शोभा ने अपने भाई भाभी को रहने के लिए जगह, खाना और कपड़े दिए और बाकी सभी चीजें भी उनको दी। इस तरह सभी खुशी खुशी रहने लगे। आप सभी को रक्षाबंधन के त्योहार की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, बहनें आपसे कुछ लेने नहीं आती, बल्कि वो तो दुख दर्द बांटने आती हैं। इसलिए इज्जत किया करो बहनों की, अपनी हो या गैरों की। हेलो एनिम फैमिली, तो स्टोरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो का फेवरेट पार्ट कमेंट करें। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।